बिस्मिल्ला रुर्मान रुर्हीम अस्सलाम अलेकुम दियर स्टुडेंट्स आज में एक्सरसाइज 4.1 का क्वेस्टन नबर 8 स्टार्ट करती हूँ दा पॉइंट्स A एंड B are ends of a diameter of a circle. Find the center and the radius of the circle. ठीक है, question की statements में हमें diameter के end points की बना है जो के उन्हेंने कहा है A और B कहा है diameter के end points है और दो चीज़े find करने के लिए कहा गए एक तो हमने circle का center find करना है और दूसरा हमने circle का radius find करना है clear अब यहां पर मैंने circle draw किया यह इसका center point है जिसको मैं कहरती हूँ O है ठीक है मुझे इसके क्या find करने है coordinates यानिके x और y की values अब यह हमारे पास है diameter ठीक है इसका एक point है A यह और यह point है B तो A B points हमें given है एक तो मुझे यहां से यहां तक का distance जो के हमारा radius होता है वो find करने है आप O A find कर ले या O B find कर ले दोनों ही हमारे पास के है radius है circle के और दूसरा मुझे O center है हमारा ठीक है center के क्या चाहिए coordinates x and y coordinates find करने है एक यह गीवन दैट गीवन दैट गीवन दैट A and B are end points end points of a diameter of a circle ठीक है अब हमने find करना है O ठीक है let O जो हमारे वो actually क्या है A B का midpoint है clear है तो हमारे पास जो O है ना इसके मैंने कह लिए जो coordinates हम वो xy है मुझे यह xy find करना है तो मैं यह से लिखती हूं this is equal to A B के coordinates ठीक है तो वो क्या होता है actually midpoint का formula x1 plus x2 over 2 y1 plus y2 denominator में again 2 अब A B है ना तो यह मेरा x1 है यह मेरा y1 है यह मेरा x2 है यह मेरा y2 है simply वो values put कर दें यहां से मेरे पास xy की value आ जाएगी तो यहां से मेरे पास O point क्या आ जाएगा देखें x1 कितना है minus 5 x2 कितना है plus 5 over 2 y1 के है minus 2 और y2 के है minus 4 denominator में 2 आ गए ठीक है यहां पे आगे हमारे पास 0 by 2 और यह आगे है minus 6 by 2 0 by 2 is equal to 0 and 6 by 2 is equal to minus 3 हो जाएगा negative sign है तो यह मेरे पास center आ गए ठीक है यह x है हमारा और यह y आ गए clear center हम लोग ने find कर लिए अब मुझे क्या find करना actually radius find करना circle का तो radius हमारे पास क्या है O से A तक का distance या फिर O से B तक का distance तो आप चाहें तो O A find कर ले आप चाहें तो O B distance find कर ले ठीक है x1 minus x2 square plus y1 minus y2 square square root अब देखें O के चो coordinates है ना O ठीक है वो कह है 0 minus 2 और B के coordinates हमारे पास क्या है B के है हमारे पास 5 minus 4 यह मेरा x1 है यह मेरा y1 यह मेरा x2 है यह मेरा y2 तो इनके according यहां values put कर दते हैं हमारे पास R equal हो गया x1 कितना है 0 x2 क्या 5 है तो minus 5 का square plus y1 क्या minus 3 और y2 क्या है minus 4 minus यहां already यह क्या हो जागा plus 4 का square तो यहां से students हमारे पास आ गया minus 5 का square 25 plus minus 3 plus 4 यहां पे 1 हो गया तो 1 का square 1 so here radius हमारा क्या आ गया 26 का square root आ ठीक है तो हमारे पास center आ गया 0 minus 3 और radius की value आ गया हमारे पास square root of 26 question number 8 हमारा complete हो आ students hope so आपको clear हो गया अगर आपको मैने teaching method पसंद आया हो तो video को कट दे like channel को कट दे subscribe and please share it with your friends thanks for watching this video allahafiz